Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम साधारण ब्याज के प्रश्न। और साधारण ब्याज के प्रश्नों के लिए दोस्तों मैं आपको कोई फॉर्मूला नहीं बताने वाला, एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो आपको आना चाहिए लेकिन आपको कभी ज़रूरत नहीं लगी उसे सीखने की। मैं आज आपको ऐसा तरीका बताऊंगा कि जो तरीका आपको जानना चाहिए, सीखना चाहिए, लेकिन किसी ने सिखाया नहीं, आपने कभी सीखने की ज़रूरत नहीं समझी। जैसे कि मैं स्टार्ट करता हूं, पहला प्रश्न लेता हूं। प्रश्न कह रहा है कि सोलह सौ रुपये का आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से दो सही एक बट्टे दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। दो सही एक बट्टे दो वर्ष का मतलब क्या हो गया, ढाई वर्ष हो गया। इतना क्लियर है, ढाई वर्ष हो गया। अब देखिए यहाँ पर सीधा सीधा क्या कहूँ कि हमारा रेट कितना है दोस्तों, आठ परसेंट का। भाई एक वर्ष का रेट हमारा आठ परसेंट है एक वर्ष का, और वर्ष हमारे पास कितना, ढाई वर्ष। तो एक वर्ष का आठ हो गया, फिर दूसरे वर्ष का आठ परसेंट हो गया, भाई दो वर्ष का रेट हो गया आठ और आठ दो वर्ष का। अब जो तीसरा वर्ष है वो हमारा आधा है, आधा है तीसरा वर्ष, तो रेट भी आधा हो जाएगा चार परसेंट। एक वर्ष का ये हो गया, एक वर्ष का ये हो गया, आधे वर्ष का ये हो गया, मिलकर के क्या हो गया, ढाई वर्ष हो गया। अब ढाई वर्ष का हमारा कितना परसेंट हो गया, आठ और आठ सोलह, चार बीस। पूरा ढाई वर्ष में हमें कितना परसेंट मिलेगा ब्याज, बीस परसेंट मिलेगा। किस राशि पर मिलेगा, सोलह सौ रुपये की राशि पर मिलेगा। तो सोलह सौ का सीधा सीधा हम क्या निकालेंगे, बीस परसेंट। परसेंट का मतलब बटे में सौ, दो जीरो से सीधे सीधे दो जीरो कटाइए, सोलह दुने का कितना होता है बत्तीस, और एक ही जीरो तीन सौ बीस। तो भैया कितना ब्याज प्राप्त होगा ढाई वर्ष में, तीन सौ बीस रुपये का ब्याज प्राप्त होगा। ये आपका आंसर हो गया। मैंने आपको कोई फॉर्मूला नहीं बताया, एक ऐसा तरीका, साधारण, बिल्कुल साधारण तरीका। अगर आपको फॉर्मूला भी याद नहीं है तो बस इतना कर लीजिए कि हमारा एक वर्ष का जब रेट आठ है तो दूसरे वर्ष का भी आठ रहेगा, और जो तीसरा वर्ष है वो आधा है तो रेट भी आधा रहेगा। कुल मिलाकर के ढाई वर्ष में बीस परसेंट ब्याज मिलेगा। तो सोलह सौ रुपये का सीधा सीधा बीस परसेंट जब हमने निकाल लिया तो तीन सौ बीस रुपया ब्याज का मिलेगा। तो किसी को भी इस प्रश्न में यहाँ कोई समस्या नहीं होने वाली, सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन पर पहले दो वर्षों की ब्याज दर तीन परसेंट वार्षिक, अगले तीन वर्षों की ब्याज दर चार परसेंट वार्षिक तथा अगले वर्षों के लिए पाँच परसेंट वार्षिक है। उस धन पर नौ वर्ष बाद कुल ब्याज पंद्रह सौ बीस रुपये लिया गया है, मूलधन क्या है? कितना अच्छा प्रश्न है, बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। देखिए कह रहा है कि दो वर्षों का ब्याज दर तीन परसेंट, भाई एक साल का तीन परसेंट तो दो साल का कितना हो गया, छः परसेंट हो गया। ठीक है, प्लस तीन वर्षों की ब्याज दर चार परसेंट, एक साल का चार परसेंट तो तीन वर्ष का कितना हो गया, चार तिरिक का बारह परसेंट हो गया।
प्लस आगे कह रहा है कि अगले वर्षों के लिए पांच परसेंट, लेकिन अगले कितने वर्षों के लिए ये नहीं कहा गया, अगले कितने वर्षों के लिए ये नहीं कहा गया। अगले वर्षों के लिए पांच परसेंट वार्षिक है, उस धन पर नौ वर्ष बाद कुल ब्याज, कितने वर्ष के बाद? नौ वर्ष के बाद। देखिए दो वर्ष यहां पर, तीन वर्ष यहां पर मिलके कितने हो गए? पांच वर्ष। तो बचा कितना हमारे पास? चार वर्ष बचा कि नहीं बचा? तो हमारा यहां पर पांच परसेंट जो वार्षिक है वो कितने वर्ष के लिए है? चार वर्ष के लिए। तो एक साल का पांच, तो चार वर्ष का कितना? बीस परसेंट। कुल मिला के कितना हो गया ये? छः और बारह अठारह, अठारह बीस जोड़ेंगे अड़तीस परसेंट। क्लियर? पांच परसेंट वार्षिक उस धन पर नौ वर्ष बाद कुल ब्याज पंद्रह सौ बीस रुपये लिया गया है। मूलधन क्या है? हमको यहां पर ब्याज दे रखा है, मूलधन नहीं दे रखा। अगर हमको मूलधन दिया जाता तो हम मूलधन का अड़तीस परसेंट निकाल लेते। ब्याज दे रखा है पंद्रह सौ बीस रुपये और ब्याज हमको कितना मिल रहा है? अड़तीस परसेंट। प्रतिशत में ब्याज मिल रहा है अड़तीस परसेंट, रुपए में ब्याज मिल रहा है पंद्रह सौ बीस, अड़तीस परसेंट बराबर पंद्रह सौ बीस के है, तो एक परसेंट बराबर कितने के हो जाएगा? अड़तीस से एक सौ बावन चार बार में कटेगा और एक ही जीरो चालीस। ठीक है, याद रखिएगा अड़तीस से एक सौ बावन चार बार में कटेगा, एक ही जीरो चालीस, तो एक का मान कितना हो गया? चालीस हो गया। भाई एक का मान चालीस, आपसे कह रहा है मूलधन क्या होगा, तो मूलधन क्या होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट। एक का मान चालीस तो हंड्रेड परसेंट का मान कितना हो जाएगा? चार हजार हो जाएगा। भाई सीधा सीधा आंसर आ गया चार हजार। अड़तीस परसेंट बराबर पंद्रह सौ बीस के, तो एक परसेंट बराबर कितना भाई? अड़तीस से एक सौ बावन चार बार में कटेगा, एक ही जीरो चालीस, मतलब एक का मान चालीस, एक का मान चालीस तो हंड्रेड परसेंट का मान चार हजार। तो उम्मीद करूंगा ये प्रश्न भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगर दर पाँच परसेंट अधिक होती तो किसी धन का प्रति वर्ष साधारण ब्याज एक सौ पैंतीस रुपये होता, एक सौ पैंतीस रुपये अधिक प्राप्त होता है, तो वह राशि बताइए। देखिए दर अगर हम पाँच परसेंट की वृद्धि हो जाएगी दर में, पाँच परसेंट अधिक हमें दर बढ़ाते हैं तो एक सौ पैंतीस रुपये अधिक प्राप्त होगा हमको ब्याज। तो पाँच परसेंट का मान एक सौ पैंतीस कहेंगे आप। जब आपने पाँच परसेंट दर को बढ़ाया तो रुपया कितना बढ़ गया? एक सौ पैंतीस, तो पाँच परसेंट बराबर एक सौ पैंतीस हो गया। भाई पाँच परसेंट बराबर कितना हो गया? एक सौ पैंतीस हो गया। तो एक परसेंट का मान दोस्तों कितना हो जाएगा? पाँच से कटाएंगे, पाँच दूने का दस, पाँच सत्ते पैंतीस सत्ताईस, एक परसेंट का मान सत्ताईस हो गया। आपसे कह रहा है राशि बताइए, राशि का मतलब हंड्रेड परसेंट का मान पूछ रहा है। भाई एक परसेंट बराबर सत्ताईस, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा? सत्ताईस सौ हो जाएगा। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। मैं यहाँ पर आपको कोई फॉर्मूला नहीं बता रहा, मैं आपको सिखा रहा हूं जादुई ट्रिक।
जादुई ट्रिक मैं आपको सिखा रहा हूं जिससे कि प्रश्न आपका बहुत कम समय में सॉल्व होगा। बस आप तरीका सीखिए, समझिए प्रश्न को, प्रश्न क्या कहना चाह रहा है, बस समझिए, इतना समझ जाएंगे आप, प्रश्न का आंसर आपका निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगर समय पांच वर्ष के बदले सात वर्ष हो तो आठ परसेंट की दर से किसी धन का साधारण ब्याज तीन सौ साठ रुपये अधिक प्राप्त होता है, तो वह राशि क्या है? अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा। पांच वर्ष के बदले सात वर्ष का समय हो, कभी भी ऐसा प्रश्न हो को दो वर्ष के बदले पांच वर्ष हो, पांच वर्ष के बदले सात वर्ष, सात वर्ष के बदले ग्यारह वर्ष, बारह वर्ष, ऐसा कभी भी प्रश्न हो, आपको इन वर्ष का अंतर कर लेना है। पांच और सात का अंतर कितना आएगा? दो। अब आप ये भूल जाइए कि ये प्रश्न पांच वर्ष का है या सात वर्ष का, ये भूल जाइए। अब ये जो प्रश्न है ये दो वर्ष का है, अंतर कर लेना है। अंतर आया दो का, तो इसका मतलब ये जो प्रश्न है ये दो वर्ष का है। जब हमारा रेट एक वर्ष का आठ परसेंट है तो दूसरे वर्ष का भी आठ परसेंट रहेगा, और दो ही वर्ष की बात करेंगे। अब अब ये पांच वर्ष और सात वर्ष भूल जाना है, दोनों का आपने अंतर किया, दो वर्ष आया तो एक वर्ष का आठ तो दूसरी वर्ष का भी आठ, और दोनों वर्ष का रेट मिला के हो गया सोलह परसेंट। इतना क्लियर हुआ। अब कह रहा है कि साधारण ब्याज तीन सौ साठ रुपये अधिक प्राप्त होता है, साधारण ब्याज तीन सौ साठ रुपये अधिक प्राप्त होता है, तो वह राशि क्या है? साधारण ब्याज, यहां पर हमें ब्याज कितना है? सोलह परसेंट। ब्याज कितना लेना है? सोलह परसेंट। और रुपए में ब्याज कितना है? तीन सौ साठ रुपये। तो ब्याज ब्याज के बराबर होगा, तो सोलह परसेंट बराबर तीन सौ साठ के, भाई सोलह बराबर तीन सौ साठ हमारा है जाएगा, तो एक बराबर कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ बट्टा सोलह हो जाएगा। ठीक है, और राशि हमें बतानी है, मतलब सौ परसेंट का मान बताना है, तो सौ से कर देंगे यहां पर गुना, और आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। देखिए कटा दीजिए, चार से कटाऊंगा मैं चार बार में, और चार से कटाऊंगा इसको पच्चीस बार में। चार से कटेगा ये नौ बार में और एक ही जीरो। पच्चीस का मल्टीप्लाई नौ से होगा तो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस और एक ही जीरो आ जाएगा, मतलब बाईस सौ पचास। ये आपके प्रश्न का क्या आ गया? सही आंसर आ गया। और कोई भी समस्या नहीं होगी इस प्रश्न में आपको, कोई भी समस्या मुझे नहीं लगता कि इस प्रश्न में कोई भी समस्या होगी, बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कोई राशि पांच वर्ष के लिए उधार दी जाती है, यदि साधारण ब्याज की दर तीन परसेंट अधिक होती तो एक सौ पाँच रुपया अधिक प्राप्त होते, तो वह मूल राशि क्या है? भैया एक साल का रेट आपका तीन परसेंट है, तो पाँच साल की बात कहिए तो पाँच साल का कितना हो जाएगा? तीन पच्चे पंद्रह परसेंट। रेट कितना हो जाएगा? पंद्रह परसेंट। तो पाँच साल में पंद्रह परसेंट का ब्याज मिलेगा।
ठीक है, और यहां पर ब्याज आपको कितना मिल रहा है, एक सौ पांच रुपये, तो पंद्रह परसेंट का मान एक सौ पांच, क्योंकि ये भी ब्याज और ये भी ब्याज, तो पंद्रह परसेंट बराबर एक सौ पांच, पंद्रह परसेंट बराबर एक सौ पांच, तो एक परसेंट बराबर सात हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह सत्ते एक सौ पांच होता है। एक परसेंट बराबर सात के आपसे पूछ रही है राशि, राशि होती है अपने आप में हंड्रेड परसेंट, एक परसेंट बराबर सात तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना, सात सौ होगा कि नहीं होगा। ये आपकी प्रश्न का क्या आ जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों? मैं उम्मीद करूंगा कि सभी को यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और आज के वीडियो में जितने भी प्रश्न मैंने आपको कराए हैं साधारण ब्याज के, इन प्रश्नों को आप कभी भी नहीं भूल सकते, क्योंकि इतना आसान तरीका बताया है। इसके बाद भी अगर आप भूल जाएंगे तो आप एक से दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, खुद से कर लेके सॉल्व कर लीजिएगा, फिर कभी नहीं भूलेंगे। और हम आपके लिए क्या सिखाते हैं दोस्तों, जादुई ट्रिक। ठीक है, जादुई ट्रिक सिखाई जाती हैं हमारे चैनल पर। जितने भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको अच्छे से पता है कि हमारे चैनल पर जादुई ट्रिक सिखाई जाती है। ऐसी ट्रिक कम से कम समय में प्रश्न को सॉल्व किया जा सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।